इस वक्त मैं मौजूद हूं सुप्रीम कोर्ट के कैंपस में। राम मंदिर फैसले पर जो फैसला सुनाई है कोर्ट ने, इस पर वकीलों की राय जानते हैं। सुप्रीम कोर्ट के जो वकील हैं उन लोगों की राय जानते हैं, उन लोगों का क्या कहना है Ayodhya मामले पर जो सुप्रीम कोर्ट ने फैसला सुनवाई है इस पर। इस वक्त हमारे साथ सुप्रीम कोर्ट के वरिष्ठ वकील जैन साहब हैं। सर, किस तरह के फैसले आज आए हैं?
आज का फैसला बहुत उत्साहवर्धक है। हिंदुओं की अस्मिता की रक्षा हुई है और जो हम मंदिर बनाना चाहते थे वो मार्ग प्रशस्त हुआ है और सरकार को कहा है ट्रस्ट बनाकर ये जमीन सौंप दिया, मंदिर बने। और साथ साथ मुस्लिम्स को चूँकि उन्होंने कुछ दिनों तक वहाँ फ्राइडे फ्राइडे नमाज पढ़ी थी, इसलिए उनको भी 5 एकड़ ज़मीन का प्राविधान किया गया है। वो जगह से बाहर, उस जगह पर कोई मतलब नहीं, वो जगह केवल हिंदुओं की है।
जब सुनवाई हो रही थी उस वक्त आपने पल पल की खबर दी, तो सर सबसे सुनवाई किस तरह शुरू हुई थी?
सुनवाई बहुत अच्छी थी, अच्छी हुई और फैसला भी बहुत अच्छा हुआ।
Ranjan Gogoi शुरू किए सबसे पहले?
जी हाँ और पांचों का एक फैसला, कोई विरोध नहीं है।
जी। ये पांचों बेंच का एक समान फैसला है, तो विरोधाभास कोई नहीं, तो कब तक अब राम मंदिर का निर्माण शुरू हो जाएगा वहाँ पे?
एक समान फैसला, हाँ एक समान, कोई विरोधाभास नहीं।
कि जो 3 महीना की कमेटी फैसला पूरा पढ़ लेंगे।
अब ये फैसला पूरा पढ़ लेता बता मैं, हाँ तो बताएं।
मुस्लिम पक्षों का कहा गया है कि 5 एकड़ जमीन दी जाएगी Ayodhya में ही, केंद्र सरकार और राज्य सरकार मिलकर मुहैया कराएगा।
जी हाँ जी हाँ जी हाँ।
तो देख सकते हैं ये थे वरिष्ठ अधिवक्ता सुप्रीम कोर्ट के जैन साहब। उन्होंने साफ तौर से कहा कि राम मंदिर का ही निर्माण होगा Ayodhya में। आज की फैसला किस तरह देख रहे हैं आप?
अध्यक्ष, फैसले से हम बहुत खुश हैं, उत्साहित हैं कि 49 से जो हिंदू महासभा इलेक्शन लड़ती आई थी, आज उसकी जीत हुई है। और सुप्रीम कोर्ट ने संविधान को ध्यान में रखते हुए, गंगा जमुना तहजीब को ध्यान में रखते हुए जो निर्णय दिया है, उसमें सबकी भावना का ध्यान रखा है। 100 करोड़ हिंदुओं का, 30 करोड़ मुसलमानों का, दोनों की भावना का ध्यान रखा है। तो सुप्रीम कोर्ट की बहुत बहुत बधाई है, बहुत बहुत शुभकामनाएं सुप्रीम कोर्ट को।
इसका हम स्वागत करते हैं। ये हमारा 70 साल का संघर्ष कोर्ट में और 1526 से हमारा लगातार संघर्ष रहा। ये आज हिंदू महासभा की, हिंदुओं की और मानवता की जीत हुई है। आज की दीपावली हम मनाएंगे और सब संप्रदायों से हम अपील करते हैं कि मिलजुल के शांतिपूर्ण दिवाली आज हम मनाएं।
सुप्रीम कोर्ट ने बैलेंस किया है, सारे धर्म यार सेकुलर को भी बैलेंस किया है और मंदिर भी बनाएंगे और मस्जिद भी बनाने वाले हैं।
ये एक बहुत ही ऐतिहासिक फैसला है। सुप्रीम कोर्ट ने सारे गवाहों को, सारे गवाह जो है इलाहाबाद हाई कोर्ट को देखते हुए इस पक्ष पे पहुंचे हैं कि जो वो मस्जिद बनी थी वो एक स्ट्रक्चर पे बनी थी जो कि हिंदू स्ट्रक्चर था, और सारा कुछ निष्कर्ष निकालते हुए सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि ये जो ज़मीन है वो हिंदू टेम्पल के लिए ही है, हिंदुओं को ज़मीन दे दिया है।
वो एकदम जो हिंदुओं को जो जिस तरह का फैसले की उम्मीद थी वैसे ही है, और इसमें मुस्लिम भावनाओं को भी ध्यान में रख करके उनको भी 5 एकड़ ज़मीन दी गई है।
दी गई है। तो आप खुश हैं इस फैसले से?
जी जी, इसी फैसले का सभी हिंदुओं को इंतजार था।
एक वकील होने के नाते।
एक वकील होने के नाते पूर्णतः सहमत हूँ इस फैसले से।
बहुत बढ़िया फैसला है। हिंदुओं ने जो लगभग 500 सालों तक संघर्ष किया उसकी आज विजय है। और मुस्लिम पक्ष जो अपने आप को इस हमेशा पीड़ित समझते थे उनको भी एक वैकल्पिक जमीन देकर सुप्रीम कोर्ट ने न्याय किया है। आज आजादी के पहले और आजादी के बाद लगभग ये विवाद कई सालों से बना रहा। आज इस विवाद की परिणति हुई, एक नए भारत की शुरुआत होगी। इस फैसले से मैं बहुत खुश हूँ।
यह इससे दोनों पक्ष एक तरीके से खुश होनी चाहिए और हिंदू के फेवर में फैसला आया। वो जो विवादित जमीन पर केस चल रही थी, इसमें हिंदू के पक्ष में फैसला दिया गया है। साथ ही साथ सुप्रीम कोर्ट ने ये भी कहा कि क्योंकि मुस्लिम पक्ष ने भी कुछ दिन वहां तक नमाज पढ़ी थी, इसीलिए उनको भी कहीं 5 एकड़ जमीन दी जाएगी। देखिए, सुप्रीम कोर्ट का फैसला है, इसे सभी को स्वीकार करना है और यही हमारा कर्तव्य है।
सर, सुप्रीम कोर्ट का जो आज जजमेंट आया है वो आज एक ऐतिहासिक जजमेंट है और बहुत अच्छी तरह से सुप्रीम कोर्ट के जो जस्टिस है उन्होंने बहुत अच्छी तरह से जजमेंट दिया है। आज एक इतिहास की ओर देखा जाए तो एक इतिहास में एकमात्र ऐसा जजमेंट हुआ है जिसके लिए बहुत दिनों से सब लोग वेट कर रहे थे। पूरा भारत ही नहीं पूरा वर्ल्ड इस ये जजमेंट के लिए वेट कर रहे थे और आज का दिन ये जजमेंट हुआ है, बहुत अच्छी तरह से हुआ है।
आज का फैसला पूरा लैंडमार्क जजमेंट है। 500 साल पुराना विवाद आज सुलझ गया है और आदरणीय माननीय सर्वोच्च न्यायालय सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया ने जो आज जजमेंट दिया है, इससे सामाजिक समरसता और हिंदू और मुस्लिम आपसी भाईचारा का एक बहुत बड़ा मिसाल है।
आज का फैसला देखिए जी, सबसे पहले तो ये भारत की जनता की मैं इसको जीत कहूँगा इसको, क्योंकि जो गंगा जमनी संस्कृति है हमारे देश की वो बनी रहनी चाहिए। और जो भगवान राम हैं, जो जिसको कहते हैं 33 करोड़ देवी देवताओं में राम नाम ही जिसको कहते हैं सत्य कहा जाता है, अंतिम वही है सत्य।
मेरा ये कहना है ये फैसला बहुत सही आया है और मेरा ये कहना है किसी भी दोनों तरफ से लोगों को, दोनों समुदाय के लोगों को आपसी भाईचारा बना के रखना चाहिए। कोई ऐसा नारा ना लगाएं जिससे देश में माहौल ख़राब हो। और इसको ये बहुत बड़ा अच्छा फैसला है। मुस्लिम पक्ष को भी अलग से 5 एकड़ ज़मीन की व्यवस्था कर दी गई है और हिंदू पक्ष भी और उसमें मुस्लिम पक्ष भी दोनों आपसी भाईचारे के साथ रहें एक साथ।
Ram Janmabhoomi विवाद और babri masjid विवाद पर आज सुप्रीम कोर्ट ने अपना सुप्रीम फैसला सुना दिया है। Ayodhya में राम मंदिर का ही निर्माण होगा। साथ ही सुप्रीम कोर्ट ने यह भी आदेश दिया है कि सुन्नी वक्फ बोर्ड को 5 एकड़ जमीन यूपी सरकार और केंद्र सरकार मिलकर मुहैया कराएगी, जिसके बाद Ayodhya में ही किसी जगह, जिस जगह सरकार जमीन मुहैया कराएगी उस जगह पर सुन्नी वक्फ बोर्ड मस्जिद का निर्माण करेगा। 3 महीने में कमेटी का गठन किया जाएगा। कमेटी के गठन होने के बाद Ayodhya में राम मंदिर का निर्माण शुरू हो जाएगा। कैमरामैन अवधेश के साथ Keshav Kumar Jha, HS news, Delhi.
देश और दुनिया से जुड़ी सभी प्रमुख खबरों के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और लेटेस्ट वीडियो पाने के लिए बेल आइकन को जरूर दबाएं। साथ ही हमारे वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें।